हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है Ashish Classes पर। बात करेंगे थर्टीन ऑफ जनवरी के फर्स्ट एडिटोरियल की, और उससे पहले बात करेंगे कि कैसे आप पेड कोर्सेज एक्सेस कर सकते हैं। तो पेड कोर्सेज एक्सेस करने के लिए आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से, Ashish Classes, या फिर लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद आप इस पर देखेंगे कि हर एक पेड कोर्स में आपको डेमो वीडियो दिया हुआ है, वो डेमो वीडियोज़ को गो थ्रू करें, उसके साथ पीडीएफ भी आपको मिलेगा। और इसके अतिरिक्त एक और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा टेलीग्राम चैनल का, उसका नाम भी Ashish Classes ही है। वहाँ पर आपको इस सेशन के अलावा जो भी सेशंस मिलेंगे उन सभी का पीडीएफ मिलेगा, क्विजेज वहाँ पर आपको मिल रहे हैं। और एक कम्युनिटी में ज़रूर जुड़ें, कम्युनिटी में क्विजेज चलते रहते हैं, हिंदी से इंग्लिश ट्रांसलेशन के कुछ सेंटेंसेज वहाँ पे चलते रहते हैं। उन सभी का आंसर मैं पिन करता हूँ एक दिन के बाद, 24 आवर्स के बाद उसका आंसर जो है, या नेक्स्ट क्वेश्चन देने से पहले जो पिछला जो क्वेश्चन होता है उसका आंसर पिन कर दिया जाता है। तो आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि आपका आंसर वहाँ पे सही है या नहीं है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, और सबसे पहले देखते हैं कि कौन-कौन से नए वर्ड्स यहाँ पर हैं। तो आपको एक फ्रेज दी हुई है, कीप the wheel running. कई जगह पे आपको इसको कीप the wheel turning मिलेगा, ठीक है, और कीप the wheel rolling मिलेगा। बात एक ही है, इसका मतलब है to make something, to make something continue to happen और ऑपरेट, ठीक है। भी कोई चीज लगातार चलती रहे ऐसा कोई काम कर देना, उसे कहते हैं कीप the wheel running. दूसरा है there by. There by एक एडवर्ब है, इसका मतलब होता है as a result of something, किसी चीज के परिणाम स्वरूप, because of something भी कह, कहा जा सकता है। तीसरा है स्निपिट, इसका प्रोनाउंसिएशन स्निपिट है, ये नाउन है, इसका मतलब है स्मॉल और इंटरेस्टिंग पीस ऑफ न्यूज और इंफॉर्मेशन। स्मॉल एंड, uh, इंटरेस्टिंग कर दीजिए, a small and interesting piece of news और इंफॉर्मेशन, न्यूज और इंफॉर्मेशन मतलब कोई थोड़ा जो न्यूज बाइट्स चलाई जाती है न्यूज में उसे कहा जाता है स्निपिट। छोटी न्यूज हो लेकिन रोचक न्यूज हो उसे कहा जाएगा स्निपिट। डिक्टेट है, ये वर्ब है, इसका मतलब होता है ऑर्डर, या फिर इसे कहा जाएगा डिक्री, ठीक है। आदेश देने को, इंस्ट्रक्ट करने को बोला जाता है इंस्ट्रक्ट, डिक्टेट, ठीक है। नेक्स्ट है कम अप विद, ये एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब है to suggest a new idea, to suggest a new idea, कोई नया विचार सुझाना। एफ्लोट है, ये एक एडजेक्टिव है। एफ्लोट का मतलब होता है to have enough money, to have enough money to pay your debt, मतलब पर्याप्त मात्रा में इतना पैसा तो होना कि आप अपना ऋण चुका सकें, ठीक है, उसे कहा जाएगा एफ्लॉट। और एक है इम्प्लीकेशन, इम्प्लीकेशन नाउन है, ये आप इस बात से भी समझ सकते हैं कि टी आई ओ एन से एंड दे रखा है आपको, तो T I O N ending words जो होते हैं वो नाउन होते हैं। इम्प्लीकेशन का मतलब होता है कॉन्सिक्वेंस, या फिर इसे कहा जाएगा रेमिफिकेशन, या फिर इसे कहा जाएगा रिजल्ट। ये सब इसके मतलब है, मतलब परिणाम, नतीजा, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, उसके बाद में स्टार्ट करेंगे सेशन। तो आज का जो एडिटोरियल है उसका टाइटल है ट्रस्ट deficit. Deficit जो शब्द है, ट्रस्ट का मतलब तो विश्वास होता ही है। Deficit जो वर्ड है इसका मतलब है शॉर्टेज या शॉर्टफॉल, या तो आप इसे कह सकते हैं शॉर्टफॉल या फिर आप इसे कह सकते हैं शॉर्टेज। कमी को कहा जाता है क्या? Deficit. और ट्रस्ट का मतलब है विश्वास, तो विश्वास की कमी, ये इस टाइटल का मतलब है। The decision of India's competition watchdog. Watchdog का मतलब होता है जो एक ऐसी संस्था जो निगरानी रखती है। हर एक सेगमेंट में वॉचडॉग होता है, हर एक सेगमेंट में, जैसे मान लीजिए क्लास है, क्लास में विद्यार्थी होते थे, टीचर की अनुपस्थिति में एक मॉनिटर बना दिया जाता था ताकि वो कंट्रोल करे क्लास को, तो वो वॉचडॉग था। तो एक प्रकार का रेगुलेटरी जो एक इंस्टीट्यूशन है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जो दूसरे संस्थानों पर, दूसरे ऑर्गेनाइजेशन पर कंट्रोल रखता है, उस पर निगरानी बना के रखता है, उसको वॉचडॉग बोलते हैं, ठीक है। तो डिसीजन जो है किसका? भारत के कंपटीशन वॉचडॉग का, भारत का प्रतिस्पर्धी जो मार्केट है उसका जो वॉचडॉग है उसका डिसीजन, क्या डिसीजन? डिसीजन दिया कि भाई इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, ठीक है। एक यहाँ काम की बात है कि इन्वेस्टिगेशन के साथ में इंटो लग जाता है, इन्वेस्टिगेट में नहीं लगेगा, इन्वेस्टिगेट तो वर्ब होती है, इन्वेस्टिगेशन में लग जाएगा इंटो, ठीक है। तो डिसीजन जो है भारत के कंपटीशन वॉचडॉग का कि भाई इन्वेस्टिगेशन की जाए, किसकी इन्वेस्टिगेशन? गूगल की। किसके बाद, किसके कारण? फॉलोइंग का मतलब होता है इस घटना के बाद, ठीक है। तो घटना क्या घटी? Allegations by the country's digital news publishers.
आरोप लगाए गए किसके द्वारा? देश के डिजिटल न्यूज़ पब्लिशर्स के द्वारा। डैट क्या? It has broken anti trust laws. It यहाँ पे आ रहा है किसके लिए? गूगल के लिए। इट की वर्ब है वो हैज ब्रोकन है कि गूगल ने तोड़े हैं anti trust laws. Anti trust laws क्या होते हैं? ये ऐसे कानून हैं जिसके अंदर मतलब एक कोशिश की जाती है कानून ऐसा कि जिसमें ये इंस्ट्रक्शन दिए जाएं कि भाई आपको प्रतिस्पर्धी मार्केट को इंस्पायर करना है, इनकरेज करना है, प्रतिस्पर्धा बना के रखनी है, मोनोपोली किसी भी कंपनी की नहीं होनी चाहिए, उसको बोलते हैं एंटी ट्रस्ट लॉज। तो एंटी ट्रस्ट लॉज को इसने तोड़ा है। मार्क्स ये जो चीज़ है ये चिन्हित करती है अ सिग्निफिकेंट मोमेंट, एक महत्वपूर्ण क्षण, सिग्निफिकेंट का महत्वपूर्ण मोमेंट का क्षण, इन अ कंट्री, एक देश में, वेयर जहां पर the fortunes of the news media industry, जहां पर जो न्यूज मीडिया इंडस्ट्री है उसके जो चांसेस हैं, फॉर्च्यून्स का मतलब यहाँ पे चांसेस से है, भाग्य को बोलते हैं, वैसे पैसों को भी बोलते हैं, धन को भी बोलते हैं, यहाँ पे चांसेस से है। तो चांसेस जो हैं have been on a downward path, वो किस तरफ है? नीचे की तरफ जा रहे हैं, मतलब चांसेस कम हो रहे हैं, ये कहना चाहता है। अब फॉर्च्यून्स की वर्ब है ये have been है। समझना, डिसीजन किसका? इंडिया के कंपटीशन वॉचडॉग का। क्या डिसीजन? कि गूगल के ऊपर, गूगल की जांच की जाए, ठीक है, इन्वेस्टिगेशन हो गूगल का। किसके बाद? क्योंकि आरोप लगाए गए देश के डिजिटल न्यूज़ पब्लिशर्स के द्वारा। क्या आरोप लगाए गए कि गूगल ने एंटी ट्रस्ट लॉज को क्या किया है, तोड़ा है। तो ये जो डिसीजन है, अब ये जो डिसीजन है ये इसकी वर्ब मार्क्स है, ये मार्क करता है a significant moment, significant adjective हुआ, मोमेंट नाउन हुआ कि एक महत्वपूर्ण क्षण इन अ कंट्री, एक ऐसे देश में जहां पर न्यूज़ मीडिया इंडस्ट्री के जो चांसेस हैं वो डाउनवर्ड पाथ की ओर हैं, वो नीचे की ओर जा रहे हैं। The development is not a total surprise. लेखक कह रहा है कि जो ये घटना घटी है, जो डेवलपमेंट हुआ है, ये पूरा सरप्राइज नहीं है, मतलब कहें कि कोई सरप्राइज करने वाली घटना नहीं है, ऐसा नहीं है कि हमें झटका लगना चाहिए इस न्यूज़ को सुनकर, ये तो पहले भी हुआ था, ये कोई रेयर घटना नहीं है। डेवलपमेंट की वर्ब है वो इज है। तो समझने योग्य बात ये थी कि डिसीजन की वर्ब है मार्क्स, डिसीजन नाउन है क्योंकि द लगा हुआ है। The fortunes, fortunes भी नाउन है क्योंकि द लगा हुआ है, इसकी वर्ब जो है वो have been है। और डेवलपमेंट, डेवलपमेंट भी नाउन है क्योंकि द लगा हुआ है, इसकी वर्ब है इज है, ठीक है। बाकी कोई नया वर्ड यहाँ पे था नहीं। वॉचडॉग का मतलब आपको समझना है, वॉचडॉग एक रेगुलेटरी संस्था होती है जो कि निगरानी रखती है दूसरे संस्थाओं पर। और deficit का मतलब शॉर्टफॉल या शॉर्टेज है, कमी है। डेफिशिएंसी भी, डेफिशिएंसी इसी से बनता है, deficit से, ठीक है। आगे देखिए, for governments in many countries. अब फॉर यहाँ पे इसका मतलब क्योंकि है, फॉर कंजंक्शन का काम भी करता है, इसका मतलब क्योंकि होता है, क्योंकि गवर्नमेंट्स जो है बहुत सारे देशों में, सच है जैसे कि ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस है, have used, अब ये have used इसकी वर्ब है, इन गवर्नमेंट्स ने इस्तेमाल किया है किसका, अपने पॉलिटिकल कैपिटल का। पॉलिटिकल कैपिटल क्या होती है? <coughs> पॉलिटिकल कैपिटल का मतलब ये है कि आप, अ, मतलब नेता लोग जो हैं वो किस प्रकार की गुडविल रखते हैं जनता के बीच में, कैसा उनका मतलब छवि है जनता के बीच में, उसको बोलते हैं पॉलिटिकल कैपिटल। तो इन देशों ने अपने पॉलिटिकल कैपिटल का इस्तेमाल किया है इन रिसेंट ईयर्स, हाल ही के वर्षों में, to try and correct the enormous imbalance. Enormous का मतलब होता है ह्यूज, कि इन्होंने कोशिश करी है और करेक्ट करने की कोशिश करी है, सही किया है। क्या करने का कि जो बहुत बड़ा असंतुलन बना हुआ है, असंतुलन कौन सा, दैट लगा के बताया, दैट यहाँ पे इंबैलेंस के लिए आ रहा है, जो एग्जिस्ट करता है किस किस के बीच में, बिग टेक्नोलॉजी कंपनीज, जो बड़ी बड़ी तकनीकी कंपनियाँ हैं उनके बीच में, that control. अब कंपनीज कौन सी कंपनीज यहाँ पे है, वो कंपनीज जो कंट्रोल करती है न्यूज़ को डिजिटल स्पेयर में आज के दिन। डिजिटल स्पेयर मतलब डिजिटल दुनिया, स्पेयर का मतलब वैसे क्षेत्र होता है, एरिया होता है। And the traditional journalism industry, तो किस किस के बीच में, तो एक तरफ तो है बिग टेक्नोलॉजी कंपनीज, दूसरी तरफ ये है ट्रेडिशनल जर्नलिज्म इंडस्ट्री, जो पारंपरिक पत्रकारिता जो इंडस्ट्री है वो, that keeps, that यहाँ पे इस इंडस्ट्री के लिए है जो कि keeps the wheels of news running, जो कि समाचार जगत को चलाए रखती है, बनाए रखती है, कंटिन्यू रखती है, देयरबाई और इसके परिणाम स्वरूप also creating the basis for the conversations, ये कॉन्वर्सेशन के बेसिस को भी बनाती है, बातचीत जो है उसके आधार को भी क्रिएट करती है। कौन सा कॉन्वर्सेशंस? कॉन्वर्सेशंस वो that are so important in a democracy, जो कि लोकतंत्र में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक है, फिर समझना, गवर्नमेंट्स जो है इसकी वर्ब हैव यूज्ड है, फिर दैट यहाँ पे दे रखा है, ये इंबैलेंस के लिए है, इंबैलेंस सिंगुलर है, इस कारण से एग्जिस्ट यहाँ पे सिंगुलर वर्ब है। दैट यहाँ कंपनीज के लिए है तो कंपनीज प्लूरल है, इस कारण से आप देखेंगे कि यहाँ पे कंट्रोल है वो प्लूरल वर्ब है। इसके बाद में दैट यहाँ पे इस इंडस्ट्री के लिए है जो सिंगुलर है, इसलिए यहाँ पे वर्ब सिंगुलर कीप्स है, जैसा सब्जेक्ट वैसी वर्ब। That यहाँ पे कॉन्वर्सेशंस के लिए है, प्लूरल है, इस कारण से वर्ब यहाँ पे प्लूरल है। ठीक है, ये तो कुछ सब्जेक्ट वर्ब हुए। इसके बाद में यहाँ पे देखना था keep the wheels of news running, ये एक फ्रेज थी, keep the, uh, wheel of running, keep the wheel of something running, इसका मतलब होता है कंटिन्यू करना, कोई चीज़ मतलब संचालित होती रहे, लगातार चलती रहे, उसको बोलते हैं ये चीज़। There by एक एडवर्ब है, इसका मतलब के परिणाम स्वरूप होता है, as the result of something होता है, ठीक है, या because of होता है। बिटवीन के साथ में एंड लगेगा तो बिटवीन दो चीज़ों के बीच की बात करता है, तो एक तरफ तो बिग टेक्नोलॉजी कंपनीज है, दूसरी तरफ डिजिटल ये आपका, अ, ट्रेडिशनल जर्नलिज्म इंडस्ट्री है, तो ये एंड लगा हुआ है दोनों के बीच। ठीक है, एक बार फिर समझ लीजिए। और सच एज का प्रयोग हम एग्जाम्पल देने के लिए करते हैं, तो सच एज यहाँ पे उदाहरण देने के लिए आया है, ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस जैसे देश हैं उनकी बात कर रहा है, इस कारण से सच एज का प्रयोग है। तो कह रहा है क्योंकि गवर्नमेंट जो है बहुत सारे देशों में, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस की गवर्नमेंट जो है, उन्होंने पॉलिटिकल कैपिटल का यूज़ किया है किसमें, हाल ही के वर्षों में, किस लिए, कोशिश करने के लिए और सही करने के लिए जो बहुत बड़ा असंतुलन है उसको, असंतुलन कौन सा जो बना हुआ है बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनीज और जो ट्रेडिशनल जर्नलिज्म इंडस्ट्री है उनके बीच, बीच में दिया। ये कंपनी जो है क्या करती हैं, ये न्यूज़ को कंट्रोल करती हैं डिजिटल वर्ल्ड में आज के दिन।
और ये जो इंडस्ट्री है क्या करती है, ये न्यूज़ जगत को चलाए रखती है, ठीक है। और इस प्रकार से यहाँ पे आधार बन गया है कॉन्वर्सेशंस का, जो कॉन्वर्सेशन लोकतंत्र में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बातचीत होनी चाहिए इस मुद्दे पर, ठीक है। फिर कह रहा है the investigations have been ordered, जांच जो है उसका ऑर्डर दिया गया है, पैसिव वॉइस है और इसकी वर्ब जो है have been ordered है। पैसिव इसलिए है क्योंकि बी के साथ में थर्ड फॉर्म है, जहां पर भी बी के साथ थर्ड फॉर्म होगा वो पैसिव ही होता है। बी का मतलब याद रखेंगे इज एम आर होता है, वॉज वर होता है, बी बीन बीइंग होता है। तो इस प्रकार से कुछ कुल मिला के आठ वर्ड्स हैं ये, इनमें से किसी के साथ भी अगर थर्ड फॉर्म दे रखी है तो पैसिव है। तो इन्वेस्टिगेशंस की जांच, आदेश दिया गया है ऑन द बेसिस ऑफ, किस आधार पर? आधार है कंप्लेंट, एक शिकायत दर्ज की गई थी, किसके द्वारा? India's digital news publishers association, इसके द्वारा, ठीक है। अब ये विच आ रहा है इस एसोसिएशन के लिए, इसने क्या किया, इसने आरोप लगाया, एलेज किया, एलेज का मतलब आरोप लगाना है, क्या? दैट की कंजंक्शन है, Google not only dominates the market for information, कि गूगल जो है वो इंफॉर्मेशन के लिए ना केवल मार्केट को डोमिनेट करता है, मतलब प्रभुत्व दिखाता है अपना, मतलब वर्चस्व यहाँ पे गूगल का है, बट ऑल्सो बल्कि अब्यूजेस दिस डोमिनेंस, ये इस प्रभुत्व का, ये इस प्रभावशीलता का अब्यूज भी करता है, अब्यूज मतलब दुरुपयोग करता है, ये यूज का ऑपोजिट है अब्यूज। इन्वेस्टिगेशंस की वर्ब है वो have been ordered है, विच रिलेटिव प्रोनाउन है एसोसिएशन के लिए है तो इसकी वर्ब हैज अलेज्ड है, गूगल है इसकी वर्ब है वो डोमिनेट्स है, तो इस प्रकार सब्जेक्ट वर्ब हो गया। फिर यहाँ पे have been ordered था तो ये पैसिव हो गया। ऑन द बेसिस ऑफ ये एक फ्रेज होती है इस आधार पर, ठीक है। कंप्लेंट यहाँ पे नाउन है क्योंकि ए लगा हुआ है, डिटर्मिनर है तो नाउन हो गया आगे। तो इन्वेस्टिगेशन का आदेश दिया गया है एक कंप्लेंट के बेसिस पर। कंप्लेंट किसने दर्ज कराई? इंडिया के डिजिटल न्यूज पब्लिशर एसोसिएशन के द्वारा एक कंप्लेंट दर्ज की गई। क्या ये एसोसिएशन है? एसोसिएशन ने दावा किया है, एलेज किया है मतलब दावा किया है, ठीक है। एलेज को आप आरोप लगाना भी कह सकते हो। तो दावा किया है कि गूगल जो है ना केवल मार्केट को इंफॉर्मेशन के लिए डोमिनेट करता है बल्कि डोमिनेंस का दुरुपयोग भी करता है। यहां पे जो ये नॉट ओनली है इसके साथ में कॉम्बिनेशन होता है बट ऑल्सो का, तो ये बट ऑल्सो आपको दे रखा है, ठीक है। इंफॉर्मेशन के बारे में याद रखिए कि इंफॉर्मेशन अनकाउंटेबल नाउन होता है, इसके पहले कभी भी ए या एन नहीं लगता है, इसके साथ कभी भी प्लूरल वर्ब नहीं लगती है, वर्ब हमेशा सिंगुलर आएगी क्योंकि ये अनकाउंटेबल है, और ए और एन हमेशा काउंटेबल नाउन से पहले आता है, इसलिए यहाँ पे इससे पहले ए और एन भी नहीं आएगा। इट डज सो, अब ये इट आ रहा गूगल के लिए, गूगल ऐसा करता है, कैसा करता है? ये जो प्रभावशीलता का प्रयोग कर रहा है ऐसा करता है। द एसोसिएशन हैज एलेज्ड, ये एसोसिएशन कौन सी हो गई? ये वाली एसोसिएशन, चूंकि डेफिनेट हो गई, पता लग गया, तो एसोसिएशन से पहले ही इसने दे लगा दिया डेफिनेट बनाने के लिए। तो ऐसा करता है, एसोसिएशन का दावा है कि ये गूगल कैसा करता कैसे है। एलेज का मतलब क्लेम करना मान लो, आरोप लगाना मान लीजिए, है ना। दावा करता है ये कि ऐसा कैसे करता है, by not providing a fair share of the advertising monies. अब ये मनीज कैसे आया? मनी का तो प्लूरल बनता ही नहीं है, लेकिन फाइनेंशियल कॉन्टेक्स्ट में वित्तीय कुछ संदर्भ आते हो तो आजकल की इंग्लिश में, मॉडर्न इंग्लिश में मनीज का प्रयोग हम करते हैं। ये अमाउंट्स ऑफ मनी हो गया।
इस मनीज का मतलब क्या हो गया? Amounts of money, amounts of money, ये इसका मतलब हो गया, ठीक है। तो इट डज सो, ये ऐसा करता है। इट यहाँ गूगल के लिए है, इसकी वर्ब डज है। The association as alleged, इस एसोसिएशन ने दावा किया है, कैसे करता है? By not providing a fair share of the advertising money, कि विज्ञापन से जो पैसा आता है ना उसका सही हिस्सा, फेयर शेयर का मतलब एक उचित एक हिस्सा होना चाहिए सभी का, जो पार्टनरशिप जिस जिसकी है उनमें वो, अ, बांटता नहीं है पैसा। एंड बाय नॉट प्रोवाइडिंग, और एक चीज और नहीं करता Google, by not providing adequate information, पर्याप्त सूचना भी नहीं देता है। एडिक्वेट जो है इसका मतलब होता है सफिशियंट, या फिर आप इसे कहेंगे इनफ, या फिर आप इसे कहेंगे एम्पल। तो ना ही तो पर्याप्त ये सूचना देता है और ना ही ये fair share of advertising monies यहां पे डिस्ट्रीब्यूट करता है। It has also complained, it की वर्ब हैज है, ऑल्सो जो है वो मैन वर्ब से पहले देखो आता है। अगर हेल्पिंग वर्ब है तो हेल्पिंग वर्ब के बाद में, मैन वर्ब है तो मैन वर्ब से पहले, इस प्रकार से इसका यूज करते हैं। एडवर्ब होता है ऑल्सो। इसने ये भी कंप्लेन की है, इट किसके लिए आ रहा है? इस एसोसिएशन के लिए। खुद से क्वेश्चन पूछते रहा करो कौन सी चीज किसके लिए आ रही है, यही आपकी इंग्लिश इंप्रूव करेगी। तो इसने ये भी शिकायत करी है कि that it does not get paid. अभी गेट पेड, गेट के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म याद रखिएगा, गेट और हैव ये पॉजिटिव वर्ब्स होती हैं, इनके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। इसका मतलब किसी के द्वारा कोई काम करवाया जाना, ये पॉजिटिव वर्ब है, प्रेरणार्थक क्रिया बोलते हैं हिंदी में। It does not get paid for the news snippets, इसने ये भी शिकायत करी कि भी इसको एसोसिएशन को पैसा नहीं मिलता है न्यूज स्निपेट्स के लिए। स्निपेट्स का मतलब बताया था, छोटी सी समाचार हो लेकिन इंटरेस्टिंग समाचार हो, जो न्यूज बाइट्स चलती है उसकी बात है। दैट अपीयर इन सर्च, वो स्निपेट्स की बात कर रहा है जो कि सर्च में अपीयर होती हैं। गूगल पे आपने कुछ भी सर्च किया तो छोटे-छोटे न्यूज बाइट्स कई बार दिख जाती हैं, तो उसके लिए भी पैसा इसको नहीं दिया जाता इस एसोसिएशन को, ये भी इसकी शिकायत है। इट की वर्ब है वो हैज कंप्लेंड है। इट यहाँ पे आ रहा है, इसकी वर्ब डज गेट है, ठीक है। नॉट है वो एडवर्ब ऑफ निगेशन है और गेट के साथ थर्ड फॉर्म आएगी, और दैट जो है इस स्निपेट्स के लिए है, इसकी वर्ब अपीयर है। आगे देखिए, the associations broader point, association जो है इसका बड़ा, अ, बिंदु क्या था डिस्कशन का, बड़ी बात इसने क्या करी वो ये है कि that the terms of engagement, कि जो टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट है वो unilaterally and arbitrarily dictated by the tech platform. ये टेक प्लेटफॉर्म गूगल के लिए दे रखा है। ब्रॉडर पॉइंट का मतलब बड़ा बात इसने क्या करी, बड़ी बात इसने ये करी कि terms of engagement, terms of engagement का मतलब भाई आप कोई, को, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करते हैं तो उससे पहले टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट आपको देखनी पड़ती हैं कि कौन-कौन सी शर्तें हैं, उन शर्तों को पूरा करना पड़ता है, तब जाके आप ज्वाइन कर पाएंगे। कॉन्ट्रैक्ट होता है एक। ऐसे ही कोई पार्टनरशिप अगर है तो उनमें भी कॉन्ट्रैक्ट होता है कि हम पार्टनरशिप तभी करेंगे जब मेरी शर्त ये है और आपकी शर्त ये है, दोनों अगर मिल जाती हैं तो हम पार्टनरशिप कर लेंगे, तो वो टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट है। तो एसोसिएशन का ब्रॉडर पॉइंट ये है कि टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट जो है, यूनिलेटरली का मतलब होता है वन साइडेड, यूनिलेटरली का मतलब वन साइडेड, एक तरफा।
ठीक है। और आर्बिट्रेरीली का मतलब है विलिंगली, मनमाने ढंग से, अपनी इच्छा है वैसे ही, ठीक है। तो एसोसिएशन का बड़ा पॉइंट ये है कि टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट जो है, टर्म्स के लिए आ रहा है, ये एक तरफा और अनविलिंगली डिक्टेट किया जाता है। मतलब जो भी टर्म्स शर्तें हैं वो एक तरफा गूगल ही तय करता है और साथ में मनमाने ढंग से इसी के आदेश चलते हैं, ठीक है। And there is nothing its members can do, और ऐसा है ही कुछ भी नहीं, नथिंग की वर्ब is है, क्योंकि देयर से स्टार्ट हो रहा है तो इन्वर्जन लगेगा, तो इन्वर्जन का मतलब क्रिया अपने सब्जेक्ट से पहले आएगी, नथिंग से पहले इज आ रही है। इट्स मेंबर्स, ये आ रहा है, इट्स मेंबर्स जो है एसोसिएशन के मेंबर्स, कैन डू ये इसकी वर्ब है। और कुछ भी ऐसा नहीं है जो कि इसके बारे में किया जा सकता है हमारे मेंबर्स के द्वारा, हम मेंबर्स इसमें कुछ कर भी नहीं सकते हैं, ठीक है। द इम्बैलेंस ऑफ पावर, जो ये शक्ति का असंतुलन है, and the denial of a fair share of revenue, revenue का मतलब इनकम है, और जो इनकम का फेयर शेयर हमें नहीं मिलता है इसको मना कर दिया जाता है। विल बी क्वेश्चंस, ये कुछ प्रश्न होंगे that the watchdog will be interested, जो कि ये वॉचडॉग जो है ये एसोसिएशन है जो निगरानी रखती है संस्था, वो इंटरेस्टेड होगी एक्सप्लोर करने के लिए। एक्सप्लोर करने का मतलब सर्च करना, तलाशेगी इन प्रश्नों का आंसर। तो इम्बैलेंस सब्जेक्ट है, इम्बैलेंस की वर्ब जो है imbalance of power and the denial of a fair share, ये दो चीजें हैं, एक तो इम्बैलेंस, दूसरा डिनाइल। एक तो असंतुलन इस पावर का, भी दो पार्टनर दोनों की इक्वल पावर मिलनी चाहिए, लेकिन गूगल यहाँ ज़्यादा पावरफुल है तो इम्बैलेंस हो गया। और denial of a fair share of revenue, और रेवेन्यू का फेयर शेयर नहीं दिया जाएगा, रेवेन्यू का जो उचित हिस्सा है वो नहीं मिलेगा। ये क्वेश्चंस होंगे, और क्वेश्चंस कैसे, वो प्रश्न जो कि वॉचडॉग जो है इंटरेस्टेड होगा एक्सप्लोर करने के लिए। इन आ रहा है तो इनके बाद में नाउन चाहिए आपको, क्योंकि प्रेपोजिशन जो है उसको अपना ऑब्जेक्ट चाहिए। अब ऑब्जेक्ट आप लगाओगे तो क्रिया को ऑब्जेक्ट बनाने के लिए आपको आईएनजी लगाना पड़ेगा, तो इसने आईएनजी लगा दिया। What was recognised by law makers in Australia, क्या वो चीज थी जो जानी गई, पहचानी गई, रिकॉग्नाइज की गई, तो व्हाट की वह वॉज है, किसके द्वारा, ऑस्ट्रेलिया में जो लॉ मेकर्स हैं उनके द्वारा। फॉर इंस्टेंस, उदाहरण के लिए, when they last year came up with the law, जब पिछले साल, दे किसके लिए आ रहा है, इन लॉ मेकर्स के लिए, जब वो पिछले साल कम अप विद क्या होता है, कोई भी एक नया विचार सुझाना, इन्होंने एक आइडिया दिया था एक लॉ का, लॉ कौन सा, कानून कौन सा, दैट सॉर्ट, जिसमें कोशिश की गई थी, सॉर्ट जो है वो सीक की सेकेंड और थर्ड फॉर्म होती है, सीक होती है फर्स्ट फॉर्म, सॉर्ट होती है इसकी सेकेंड फॉर्म, और सॉर्ट ही होती है थर्ड फॉर्म, जिसमें कि ये चाहा गया था to level the playing field. Level the playing field का मतलब है बराबरी का अवसर देना, कि बराबरी का अवसर दिया जाए बिग टेक प्लेटफॉर्म्स को और न्यूज पब्लिशर्स को, ठीक है। तो इज ए कंडीशन, ये एक ऐसी शर्त है that is true around the world, जो पूरे विश्व भर में क्या है, सत्य है, ट्रू है।
व्हाट की वर्ब वॉज है, what was recognised, क्या चीज है जो पहचानी गई लॉ मेकर्स के द्वारा ऑस्ट्रेलिया में उदाहरण के लिए, जब वो पिछले साल एक नया, उन्होंने एक लॉ सुझाया, एक आइडिया दिया एक कानून का, वो कानून जिसके अंदर ये कहा गया था, ये कोशिश की गई थी कि भी लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए दोनों के बीच में, बिग टेक प्लेटफॉर्म्स मतलब जो गूगल है और न्यूज़ पब्लिशर्स, इनके बीच में एक लेवल प्लेइंग फील्ड दोनों की बराबर पावर मिलना चाहिए। तो वो क्या चीज़ थी? वो चीज़ ये थी, what was recognised, ये इसके लिए आ रहा है, is a condition. ये वो चीज़ है कि एक कंडीशन, एक शर्त है, वो कंडीशन अब कंडीशन के लिए दैट आ रहा है रिलेटिव प्रोनाउन, जो कि पूरे विश्व भर के अंदर सच है, ट्रू है, ठीक है। इन इंडिया टू, भारत में भी ये जो टू है ये एक एडवर्ब होता है, एम्फेसाइज करने का काम करता है, उस शब्द के ठीक बाद में लगता है जिसकी हमें विशेषता बतानी होती है, जिस पर हमें स्ट्रेस डालना होता है। भारत में भी द पावर इंबैलेंस एग्जिस्ट, भारत में भी ये जो पावर का असंतुलन है ये एग्जिस्ट करता है, अभी भी अस्तित्व में है। And has only gotten worse, और ये बदतर ही हुआ है, वर्स है वो बैड की कंपैरेटिव डिग्री है, और केवल ये क्या हुआ है, ये और अधिक बदतर हुआ है इन रिसेंट ईयर्स, हाल ही के वर्षों में। द पावर इंबैलेंस की वर्ब एग्जिस्ट है और इसी की वर्ब यहाँ पे हैज गोटन है, हैज के साथ थर्ड फॉर्म, ठीक है। द न्यूज मीडिया इंडस्ट्री, जो न्यूज मीडिया इंडस्ट्री है, विच इन्वेस्ट, विच यहाँ पे किसके लिए आ रहा है, इस इंडस्ट्री के लिए। वो इंडस्ट्री जो इन्वेस्ट करती है, निवेश करती है इन जर्नलिस्ट पत्रकारों में, हैज स्ट्रगल्ड, इसने कोश, इसने बहुत संघर्ष किया है टू स्टे एफ्लोट। एफ्लोट का बताया कि इतना पैसा तो हो कम से कम कि अपना कर्जा चुका सको, तो इसने बहुत संघर्ष किया है कि ये, अ, पर्याप्त मात्रा में पैसा इसके पास हो, ऋण, ऋणी ना हो जाए कंपनी, कहीं ऐसा ना हो कि बहुत कर्जा इस पे सर पे हो जाए। While the big tech platforms have become more and more powerful, जबकि जो बिग टेक प्लेटफॉर्म गूगल जैसे प्लेटफॉर्म्स हैं वो और ज़्यादा पावरफुल बन चुके हैं, ठीक है। तो ये सब कुछ था इसके अंदर, कुछ विशेष नहीं है। But the Australian case is one of a rare intervention by a government in publisher platform relationship. लेकिन जो ऑस्ट्रेलिया वाला केस है ना, ये एक रेयर इंटरवेंशन है। रेयर इंटरवेंशन मतलब एक ऐसा दुर्लभ सा हस्तक्षेप, इंटरवेंशन का मतलब इंटरफेरेंस होता है। इंटरवेंशन जो है इंटरफेरेंस को बोलते हैं, हस्तक्षेप को बोलते हैं। रेयर है, एडजेक्टिव है, इंटरवेंशन नाउन है। ऑस्ट्रेलिया वाला केस जो है ये गवर्नमेंट के द्वारा किया गया एक दुर्लभ सा हस्तक्षेप है। गवर्नमेंट ने किस, किस में हस्तक्षेप किया है, इस रिलेशनशिप में। भी पार्टनरशिप किसकी है, पब्लिशर प्लेटफॉर्म गूगल है, एक न्यूज़ पब्लिशर है, उनकी पार्टनरशिप है, उनके रिश्तों में ये इंटरवीन किया है गवर्नमेंट ने, ये एक दुर्लभ सा केस है। The current investigation in India, Bharat में जो वर्तमान की इन्वेस्टिगेशंस है, is more of a case. अब देखो, ऐसे तो आपको लगेगा इन्वेस्टिगेशंस है तो यहाँ पे आर आना चाहिए, लेकिन एक्चुअली सेंटेंस पढ़ेंगे आप ढंग से तो वर्तमान जो इन्वेस्टिगेशंस हुई हैं भारत में, ये एक केस है, इसको इसने एक केस मान लिया, इसलिए इज आ रहा है, ठीक है। तो ये एक ऐसी स्थिति है भारत में जो भी इन्वेस्टिगेशन चल रही हैं आजकल के टाइम पे, वो एक केस है किसका, publishers finding an appropriate existing forum in search of relief, कि पब्लिशर्स जो हैं वो कोशिश कर रहे हैं खोजने की कि उनको एक उपयुक्त एग्जिस्टिंग फोरम मिले, एक मंच मिले, किस लिए कि वहां पे उनको राहत मिल सके। फोरम जो होता है मंच होता है, इसका प्लूरल है वो फोरा होता है, फोरम का प्लूरल है वो फोरा बनता है, ठीक है। तो वर्तमान जो इन्वेस्टिगेशंस है भारत में वो ज़्यादा बड़ा केस ये है कि भाई पब्लिशर्स कोशिश कर रहे हैं, फाइंड कर रहे हैं, पब्लिशर्स फाइंडिंग, पब्लिशर के फाइंड करने का केस है, इसकी वर्ब नहीं है ये, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है इसका। पब्लिशर्स फाइंड कर रहे हैं कि अप्रोप्रिएट एग्जिस्टिंग फोरम, कि वर्तमान में कोई ऐसा फोरम इनको मिल जाए जहां से उनको रिलीफ मिल सके। द सस्टेनेबिलिटी ऑफ जर्नलिज्म, पत्रकारिता के सस्टेनेबिलिटी, सस्टेनेबिलिटी क्या होती है, कोई भी चीज कंटिन्यू कर सकें, कोई भी चीज लंबे समय तक चला सकें, उसे सस्टेनेबिलिटी बोलते हैं। तो जर्नलिज्म की जो सस्टेनेबिलिटी है इन द डिजिटल एरा, इस डिजिटल युग में, has far reaching implications. Far reaching का मतलब क्या होता है, फार रीचिंग का मतलब होता है वाइड स्प्रेडिंग, मतलब काफी व्यापक, या फिर इसे कहेंगे क्या, एक्सटेंसिव। इंप्लीकेशन बताया था मैंने आपको, परिणाम को बोलते हैं। तो जो सस्टेनेबिलिटी है जर्नलिज्म की, जर्नलिज्म बनाए, अ, मतलब चलता रहे डिजिटल एरा में, इस डिजिटल युग में, इस सस्टेनेबिलिटी का बहुत बड़े स्तर पे परिणाम है, बहुत छिपे हुए अर्थ हैं, स्पेशली इन ए डेमोक्रेसी, विशेष करके एक लोकतांत्रिक देश की अगर बात करें तो वहां पर। It has been quite evident, evident का मतलब एपेरेंट होता है, एविडेंट का मतलब ऑब्वियस होता है, कहने का मतलब स्पष्ट को बोलते हैं एविडेंट। तो ये बिल्कुल स्पष्ट बात रही है हाल ही के वर्षों में that the industry has ended up, industry की वर्ब हैज एंडेड है, एंड अप का मतलब एक ऐसी स्थिति में पहुंच जाना, किसी स्थिति में पहुंच जाना, कि इंडस्ट्री जो है एक ऐसी स्थिति में आ गई है कि ये जो न्यूज इंडस्ट्री है आजकल क्वालिटी को सेक्रीफाइस कर रही है, गुणवत्ता का ध्यान नहीं रख रही है। किस कारण से? Its quest for more eyeballs, क्योंकि अब इसकी तलाश क्या है, इट्स यहाँ पे इस इंडस्ट्री के लिए पॉजिटिव एडजेक्टिव है, क्वेस्ट का मतलब होता है सर्च, तलाश, आईबॉल्स का मतलब वैसे तो आंखों की पुतली को ही बोलते हैं, लेकिन आईबॉल्स का मतलब यहाँ पे है कि लोग, वो लोग जो कि विज्ञापन देखें, ऐसे चाहिए इनको, विज्ञापन ज्यादा दिखाते हैं, क्वालिटी पे विश्वास नहीं करते हैं, ये चल रहा है आजकल। एंड न्यूएंस, न्यूएंस का मतलब होता है सटल डिफरेंस, सूक्ष्म जो अंतर होता है उसे बोलते हैं nuance. In the quest for more emotional engagement, कि आजकल पब्लिक को ज़्यादा इमोशनली एंगेज रखा जाता है, इमोशनल चीज़ें दिखाकर एंगेज रखते हैं, क्वालिटी का ध्यान नहीं रखा जाता है।
तो आ, हाल ही के वर्षों में ये बात स्पष्ट हो चुकी है, इट की वर्ब हैज बीन है। क्या that conjunction लग गया है कि इंडस्ट्री जो है, ये जो न्यूज़ इंडस्ट्री है, इसने अपनी क्वालिटी को सेक्रीफाइस कर दिया है किस तलाश में कि इनको लोग चाहिए आजकल जो जिनको इमोशनली एंगेज रख सके, जिनको विज्ञापन दिखा सके, इन्हें क्वालिटी से मतलब नहीं रह गया है। The cost of not being able to get a fair value, जो कीमत है किस चीज़ की, कि आप समर्थ नहीं हैं कि आपको फेयर वैल्यू मिले जर्नलिस्टिक एफर्ट की, कि आपके पत्रकार जो प्रयास करते हैं, चूंकि उनको पैसा भी देना है आपको, तो उसकी वैल्यू आपको नहीं मिल पा रही है, फेयर वैल्यू नहीं मिल पा रही है, can never be over emphasised enough. तो इस बात को, इस कीमत को आप इस पर अधिक, मतलब ओवर एम्फेसाइज क्या होता है, ओवर स्ट्रेस, अधिक जोर डालना, एग्जरेट करना, अतिशयोक्ति होना, बढ़ा चढ़ाकर बोलना। तो ये कोई ऐसी बात नहीं है कि हम बढ़ा चढ़ाकर बोल रहे हैं, ये तो फैक्ट है कि आजकल ऐसा हो रहा है कि आपको ये कीमत चुकानी पड़ेगी। जर्नलिस्टिक एफर्ट है, उनको आप फेयर वैल्यू उनके लिए नहीं प्राप्त कर पा रहे हो, तो इस बात की कीमत तो आपको चुकानी ही पड़ेगी। तो ये था आज के इस सेशन में। मुलाकात होगी अब कल एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thanks a lot.